गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल gs capsule में। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो regular current affairs, exam updates और स्टडी मटेरियल को लेकर चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो में हम 27 और 28 जून के current affairs देखेंगे जो लगातार न्यूज़ में बने हुए थे। पहला प्रश्न है, 18वीं लोकसभा का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो आपको अभी पता है 18वीं लोकसभा के जनरल इलेक्शन या आम चुनाव संपन्न कराए गए हैं। उसके बाद लोकसभा में प्रोटेम स्पीकर को चुना गया था जिनका नाम था भर्तृहरि महताब। भर्तृहरि महताब का मेन उद्देश्य क्या था? जो न्यूली इलेक्टेड एमपीज या मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चुनकर आए हैं उनको शपथ दिलाना। तो उसके बाद जो नॉर्मल प्रोसीजर होता है वो ये होता है, एक आप परमानेंट स्पीकर चुन लीजिए, क्योंकि जो प्रोटेम स्पीकर होता है वो एक टेम्परेरी पद होता है। तो उसके लिए प-, काफी कम, वैसे तो मोस्टली अनअपोज्ड उनको चुन लिया जाता है सर्वसम्मति से, लेकिन इस बार विपक्ष ने अपना कैंडिडेट खड़ा किया था जिनका नाम था के सुरेश। लेकिन उसके बाद जब मत वगैरह वहां पर हुए तो भारतीय जनता पार्टी के जो उम्मीदवार थे या एनडीए के जो उम्मीदवार थे ओम बिरला जी, उनको पुनः निर्वाचित किया गया है 18वीं लोकसभा के स्पीकर के लिए। तो ओम बिरला जी इसको चुने गए हैं। ओम बिरला जी राजस्थान की कोटा से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, ये भी आप याद रखिएगा, हो सकता है पूछ ले। और एक चीज इंपॉर्टेंट है, अभी तक ओम बिरला से पहले केवल एक स्पीकर हुए हैं जिन्होंने अपने दो टर्म या दो कार्यकाल पूरे किए हैं, उनका नाम है बलराम जाखड़। ठीक है, केवल इन्होंने ही दो टर्म अपने पूरे किए हैं, 1980 से लेकर 1989 तक। ठीक है, बात करें अगर भारत के पहले लोकसभा स्पीकर की तो उनका नाम है जीवी मावलांकर। ये भी प्रश्न लगातार पूछता रहता है। इसके अलावा अगर आपसे पूछे पहली महिला लोकसभा स्पीकर कौन है तो मीरा कुमार जी। ठीक है, मीरा कुमार। पहले ट्राइबल लोकसभा के स्पीकर कौन है या जनजाति से जो आते हैं वो कौन थे? P A Sangma. P A Sangma. तो ये सब कुछ स्पीकर से संबंधित फैक्ट्स है जो पूछता रहता है। अगर भारतीय संविधान की बात करें तो दो अनुच्छेद ज्यादातर स्पीकर से पूछता है। पहला ये पूछता है कि जो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर की प्रोविजन है संविधान के कौन से अनुच्छेद में है, तो आर्टिकल 93 के तहत स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का चुनाव किया जाता है। इसके अलावा एक चीज और पूछता है, देखिए सामान्य परिस्थितियों में जो स्पीकर होता है लोकसभा का उसको वोट देने का अधिकार नहीं होता, लेकिन अगर किसी बिल पर टाई हो जाता है यानी दोनों पक्षों के बराबर वोट पड़ते हैं, उस केस में ये वोट देता है और वो वोट होता है अनुच्छेद 100 के अंतर्गत, जिसको बोला जाता है कास्टिंग वोट। ठीक है, कास्टिंग वोट, ये आप याद रखिएगा, अनुच्छेद 100 पूछ लेता है। तो नीचे इसके बारे में आप सारा पढ़ सकते हैं। वह दूसरी बार अध्यक्ष चुने जाने वाले छठे स्पीकर हैं, लेकिन दो बार जिन्होंने कार्यकाल पूरा किया है वो अभी तक कौन है? बलराम जाखड़ सर। और सबसे लंबी अवधि तक जो स्पीकर रहे हैं वो भी बलराम जाखड़ सर ही हैं, बाकी सारे मैंने फैक्ट बता दिए। यहाँ पर संविधान के अनुच्छेद तिरानवे के अनुसार लोकसभा के सदस्यों को सदन के सदस्यों में से ही एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष का चुनाव करना होता है। अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चुनाव आपका साधारण बहुमत से होता है। तो इस बार विपक्ष के जो कैंडिडेट हैं इनका नाम भी आप याद रख लीजिए, हो सकता है ये आपसे पूछ ले। तो ये कुछ स्पीकर से संबंधित फैक्ट्स थे। भारत ओलंपिक अनुसंधान और शिक्षा केंद्र का शुभारंभ कहां पर किया गया है, इंपॉर्टेंट है। तो ये गुजरात के गांधीनगर में, ठीक है, जो राजधानी है वहां पर अभी इस ओलंपिक अनुसंधान और शिक्षा केंद्र का शुभारंभ किया गया है। आपको पता है देश में स्पोर्ट्स कल्चर या खेल की भावना को प्रेरित करने के लिए इस शिक्षा केंद्र का उद्घाटन किया है। और जो भारत की उड़न परी जिनको कहा जाता है पीटी उषा जी, वो भी यहाँ पर मौजूद थी। इसके अलावा बात करें इस बार ओलंपिक की, तो 2024 में आपको पता है ओलंपिक होने वाले हैं पेरिस में, और इसके बाद 2028 के जो ओलंपिक होंगे वो होंगे लॉस एंजलिस, जो कि यूएसए में स्थित है। सबसे पहले ओलंपिक की बात करें तो दो ओलंपिक होते हैं, आपको पता है, समर ओलंपिक और विंटर ओलंपिक। समर ओलंपिक सबसे पहले अठारह सौ छियानवे में हुए थे ग्रीस के एथेंस में, और विंटर ओलंपिक की बात करें तो विंटर ओलंपिक सबसे पहले 1924 में हुए थे फ्रांस में एक जगह है चामोनिक्स। एक बार ये पूछ लिया था जो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है आईओसी, इसका मुख्यालय कहां पर है? मध्य प्रदेश पीसीएस का ये प्रश्न है। तो एक जगह है लॉसेन, या लॉजेन आप इसको इंग्लिश में बोलते हैं लॉजेन, और ये स्विट्जरलैंड का एक प्लेस है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, ये कुछ ओलंपिक से संबंधित फैक्ट्स लगातार पूछता रहता है। आगे चलते हैं, यहाँ पर आप इसके बारे में पीडीएफ से आराम से पढ़ लीजिएगा। हाल ही में भारत ने घरेलू एयरलाइन बाजार, जो ग्लोबल लेवल पर आपकी डोमेस्टिक एयरलाइंस मार्केट होता है, उसमें कौन सा स्थान हासिल किया है? तो भारत ने जो पैसेंजर ट्रैफिक है उसके हिसाब से अब इंडिया का ग्लोबल जो डोमेस्टिक एयरलाइन मार्केट है उसमें तीसरा स्थान पर भारत पहुंच गया है। तो हमारे लिए काफी बड़ी उपलब्धि है, जिसमें जो आपका उड़ान स्कीम है, उड़े देश का आम नागरिक आरसीएस रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम, इसका भी काफी बड़ा इसमें रोल है। भारतीय विमानन क्षेत्र के भारतीय भारत का विमानन क्षेत्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में एक दशक पहले पांचवें स्थान से बढ़कर अब दुनिया के तीसरे सबसे घरेलू बाजार में पहुंच गया है। तो ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट है। ये भी देखिए लगातार न्यूज में था। Chadwick House navigating audit heritage संग्रहालय का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? तो जो चैडविक हाउस है ये आपका शिमला में स्थित है, ठीक है। और ये ब्रिटिशर्स के टाइम से ही काफी फेमस रहा है। और यहीं पर जो हमारे अभी controller and auditor general of India हैं, उन्होंने इस चैडविक हाउस में संग्रहालय का उद्घाटन किया है। नीचे इसके बारे में आप पढ़, पढ़ भी सकते हैं। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक ने 24 जून को शिमला में Chadwick House navigating audit heritage संग्रहालय का उद्घाटन किया। यह संस्थान की समृद्ध विरासत और राष्ट्र के शासन में योगदान के संरक्षण और उस उत्सव में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है। बात करें controller and auditor general of India की, जिसे कैग बोला जाता है, ये एक संवैधानिक पद है, कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, जिसकी जिक्र अनुच्छेद 148 के तहत इसका किया जाता है। वर्तमान में कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू, ठीक है, इन्हीं के द्वारा इसको इनॉग्रेट किया गया है। बात करें भारत के पहले controller and auditor general independent Bharat के, तो 1948 से लेकर उन्नीस सौ चौवन तक V Narahari Rao, V Narahari Rao, V Narahari Rao sir Bharat के पहले कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल थे। इसके अलावा देखिए एक और काफी इंपॉर्टेंट प्लेस अभी चर्चा में है, खालूबार, खालूबार वॉर मेमोरियल या युद्ध स्मारक। तो खालू खालूबार जो युद्ध स्मारक है, इसको अभी इंडियन आर्मी ने पर्यटकों के लिए खोल दिया है और ये पूछ सकता है आपसे कहां पर स्थित है, तो ये आपका लद्दाख में स्थित है, इसको याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, खालूबार वॉर मेमोरियल। और वहां पर घाटी है आर्यन वैली, आर्यन घाटी या आर्यन वैली, वहां पर ये स्थित है। कौन सा देश चंद्रमा के सुदूर भाग से नमूने प्राप्त करने वाला भारत का पहला देश बन गया है? तो चीन का जो मिशन था चांगे सिक्स मिशन, ठीक है, ये सक्सेसफुली मून से सैंपल लेकर लौट आया है। देखिए सैंपल तो आ चुके हैं, लेकिन फार साइड ऑफ मून, देखिए होता क्या है, ये मान लीजिए अर्थ है, ये मून है, हमें पृथ्वी से चंद्रमा का केवल एक ही हिस्सा दिखाई देता है, क्योंकि ये जिस स्पीड से अपनी एक्सिस पे रोटेट करता है और जिस स्पीड से पृथ्वी के चारों ओर रोटेट करता है वो सेम है, इसलिए हमें पृथ्वी से कभी भी चंद्रमा का जो बैक साइड है, या इसको बोला जाता है फार साइड या सुदूर साइड, ये कभी हमें दिखाई नहीं देता है। सबसे इंपॉर्टेंट कारण मैंने बता दिया, क्योंकि रोटेशन स्पीड सेम है, जिसको हम टर्म यूज करा जाता है टाइडल लॉकिंग। दोनों एक दूसरे से टाइडली लॉक्ड होते हैं, जिसकी वजह से चंद्रमा का सुदूर हिस्सा पृथ्वी से कभी दिखाई नहीं देता। अब यहां पर चाइना ने पहले चांगे सिक्स मिशन को लैंड किया, उसके बाद यहां से सैंपल कलेक्ट किए और फिर पृथ्वी पर सक्सेसफुली वापस आ गया है। इसको बोला जाता है सैंपल रिटर्न मिशन, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट था, चांगे सिक्स आप याद रखिएगा, इसके बारे में पूरा आप यहां पर पढ़ भी सकते हैं। विज्ञान और प्रौद्योगिकी के विभिन्न क्षेत्रों में भारत की हालिया सफलता की कहानियों को प्रदर्शित करने वाला, तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में इंडिया ने जो भी रिसेंट डेवलपमेंट किए हैं, चाहे वो इसरो ने किए हों, डीआरडीओ ने किए हों, सीएसआईआर ने किए हों, उसके लिए एक अभियान शुरू किया गया है, वन वीक वन थीम अभियान। तो ये किसने शुरू किया? भारत के जो minister of science and technology हैं, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, इनके द्वारा ये अभियान अभी शुरू किया गया है, ठीक है। तो इसके बारे में आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं।
अगर बात करें एक और, आपको पता होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी जो पर्यावरण दिवस हुआ था उसमें भी एक अभियान शुरू किया था, क्या? एक पेड़ मां के नाम। ये अभियान अभी नरेंद्र मोदी जी के द्वारा शुरू किया गया था, विश्व पर्यावरण दिवस जो 5 जून को मनाया जाता है, तो इसको भी याद रखिएगा। इंटेलिजेंस ब्यूरो के प्रमुख का क्या नाम है जिन्हें हाल ही में एक वर्ष के लिए पुनः नियुक्त किया गया है? तो अभी तपन कुमार डेका जी को दोबारा से इंटेलिजेंस ब्यूरो के डायरेक्टर के रूप में या कार्य प्रमुख के रूप में एक साल का सर्विस एक्सटेंशन दिया गया है। और स्पेशली देखिए इनकी जो एक्सपर्टीज थी, जो नॉर्थ ईस्ट में आपकी इंसर्जेंसी होती है, माओवादी वगैरह वहां पर काफी रहते हैं, उसको खत्म करने में इनका काफी बड़ा रोल रहा है। इसके अलावा बात करें एक और अभी इंपॉर्टेंट नियुक्ति हुई थी, जो हमारी सेना के नए प्रमुख बने हैं, कौन बने हैं? उपेंद्र द्विवेदी। ठीक है, उपेंद्र द्विवेदी जी भारतीय सेना के नए प्रमुख बने हैं, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बने हैं। किस बैंक ने नया डिजिटल निवेश प्लेटफॉर्म स्मार्ट वेल्थ लॉन्च किया है? तो अभी एचडीएफसी बैंक ने जो जितनी भी फाइनेंशियल सेवाएं हैं हर सिटीजन तक पहुंचाने के लिए एक ये प्लेटफॉर्म या investment platform smart wealth launch किया है। जून 2024 में कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी इंटरनेशनल सोलर अलायंस में पूर्ण सदस्य के रूप में शामिल होने वाला सौवां देश बन गया है? तो अभी बना है ये परुग्वे। ठीक है, परुग्वे आपको पता है एक साउथ अमेरिकन नेशन है या दक्षिणी अमेरिकी देश है। इसकी राजधानी है एसनसियन, एसनसियन इसकी राजधानी है। अगर बात करें इसकी करेंसी या मुद्रा की, तो गुआरानी काफी अलग सी है, गुआरानी ये यहाँ की मुद्रा है। बात करें अगर इंटरनेशनल सोलर अलायंस की, तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस की स्थापना पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट जो कॉप 21 हुई थी पेरिस में, वहां पर इंडिया और फ्रांस ने इसकी घोषणा की थी कि हम दोनों मिलकर एक इंटरनेशनल सोलर अलायंस डिक्लेयर करेंगे। इसमें देखिए जो लोग ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या जो ट्रॉपिकल जोन में कंट्रीज पड़ती हैं या उसके आसपास कंट्रीज पड़ती हैं उसको इसमें शामिल किया जाता है, जिन कंट्रीज के पास सोलर एनर्जी को टैप करने का पोटेंशियल है, यानी एक तरह से ग्रीन इकोनॉमी में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्या इसके जो मेंबर देश हैं उनका इंपॉर्टेंट टारगेट क्या है? जो आपका इलेक्ट्रिसिटी डिमांड है उसमें फॉसिल फ्यूल या जीवाश्म ईंधनों का यूज कम करना, अर्थात कोयले से उत्पादित होने वाली बिजली को कम करना और सौर ऊर्जा को उसमें प्रमोट करना, ये इसका मुख्य रोल है। ठीक है, यहाँ पर इसके बारे में पूरा पढ़ सकते हैं। अभी परुग्वे का मैप भी देखते हैं कि किस किस से ये बॉर्डर करता है, तो थोड़े फैक्ट्स हम उससे भी पढ़ेंगे। तो देखिए सबसे पहले ये परुग्वे का आपका मैप है, ये है इसकी कैपिटल एसंसियन। अगर बात करें ईस्ट में तो ये ब्राजील से बॉर्डर करता है, वेस्ट या नॉर्थ वेस्ट में बोलीविया, बोलीविया से बॉर्डर करता है, वेस्ट में या साउथ वेस्ट में अर्जेंटीना से बॉर्डर करता है, और ये तीन कंट्री हैं जिससे ये इंपॉर्टेंट रूप से बॉर्डर करता है। अगर बात करें ब्राजील और परुग्वे के बीच में, देखिए इंपॉर्टेंट रिवर है परुग्वे रिवर, इसी कंट्री के नाम से है। इसके अलावा यहाँ पर एक और रिवर है आपा रिवर।
इसके अलावा देखिए जो प्रश्न यहाँ से बनता है काफी इंपॉर्टेंट, वो है ये, इसको बोला जाता है चाको या Gran Chaco region. Gran Chaco, देखिए ये शब्द लोकल भाषा से निकला है जिसका मतलब होता है हंटिंग ग्राउंड। ठीक है, तो मुख्य रूप से ये तीन देशों में फैला हुआ है, एक है आपका अर्जेंटीना, दूसरा है आपका परुग्वे और तीसरा है आपका बोलीविया। तो ये काफी बड़े प्लेन्स माने जाते हैं, काफी बड़े ग्रासलैंड माने जाते हैं। यहाँ पर काफी ज्यादा जानवरों की प्रजातियां भी हमें देखने के लिए मिलती हैं। तो अगर ग्रान चाको आपसे पूछे तो मुख्य रूप से ये अर्जेंटीना में पड़ता है और कुछ क्षेत्र इसका बोलीविया और परुग्वे में भी पड़ता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपके परुग्वे से हो गए। आगे चलते हैं। सूक्ष्म लघु मध्यम उद्यम यानी माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस दिवस हर साल 27 जून को मनाया जाता है। पहला एमएसएमई दिवस किस वर्ष मनाया गया था? तो 2017 में पहला एमएसएमई दिवस मनाया गया था। भा-, भारत के लिए एमएसएमई बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि जो मेन हमारे यहाँ रोजगार देता है वो आपको पता होगा छोटी इंडस्ट्री ज्यादा रोजगार देती है। एमएसएमई का रोल काफी उसमें इंपॉर्टेंट हो जाता है। बात करें इस बार की थीम क्या रही, इस बार की थीम है एमएसएमई और एसडीजी यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। टोटल 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं जिनको हमने एजेंडा 2030 या 2030 तक हमें इनको अचीव करना है। लेकिन अभी एसडीजी इंडेक्स आया था, उसमें ये बताया गया है कि किसी भी कंट्री की प्रोग्रेस ऐसी नहीं है कि हम इन 17 गोल को अचीव कर पाए 2030 तक, यानी सारी कंट्री ऑफ ट्रैक है। इसके अलावा कुछ और जो दिवस चर्चा में है, इंटरनेशनल योगा डे 21 जून को मनाया जाता है। इस बार थीम क्या रही? Yoga for self and society. विश्व रक्तदाता दिवस 14 जून को मनाया जाता है। वर्ल्ड ओशन डे 8 जून को मनाया जाता है। इस बार की थीम रही अवेकन न्यू डेप्थ, यानी नई गहराइयों को जागृत करें। World day against child labour 12 June को मनाया जाता है। वर्ल्ड मिल्क डे, विश्व दुग्ध दिवस 1 जून को मनाया जाता है। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 5 जून को मनाया जाता है। विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस या वर्ल्ड फूड सिक्योरिटी डे 7 जून को यह मनाया जाता है। तो ये कुछ दिवस अभी चर्चा में रहे हैं। नाटककार हेरोल्ड पिंटर की स्मृति में स्थापित पेन पिंटर पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो अभी अरुंधति राय जी को सम्मानित किया गया है और हेरोल्ड पिंटर की स्मृति में स्थापित किया गया है, जो एक नोबेल पुरस्कार विजेता भी रहे हैं। और कब इसकी स्थापना हुई है? 2009 में यह अवार्ड स्थापित किया गया है। देखिए अभी हुआ क्या है, क्यों चर्चा में है अवार्ड, एकदम से न्यूज में क्यों आया है। अभी वीके सक्सेना जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं दिल्ली के, इनके द्वारा, अरुंधति राय के द्वारा कुछ कश्मीर के बारे में टिप्पणियां की गई थी, उसके बारे में अभी वीके सक्सेना ने अनुमति दे दी है कि इनके ऊपर लीगल एक्शन लिया जाए और उसी के ठीक एक से दो दिन बाद ये अवार्ड की घोषणा इनके फेवर में हुई है। और बात करें दिया किसको जाता है, पेन प्रिंटर पुरस्कार हर साल उस लेखक को दिया जाता है जो प्रिंटर के शब्दों में दुनिया पर अडिग नजर रखता है और हमारे जीवन और हमारे समाज की वास्तविक सच्चाई को परिभाषित करने के लिए एक उग्र बौद्धिक दृढ़ संकल्प दिखाता है। तो ये एक तरह से इनको अवार्ड दिया गया है।
इसके अलावा कुछ और जो अवार्ड अभी चर्चा में रहे वो देख लेते हैं। एपीवाई यानी अटल पेंशन योजना कार्यान्वयन के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार तो कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक को दिया गया है। ये केन, केनरा बैंक द्वारा प्रस्तावित एक बैंक है। Nelson Mandela life time achievement पुरस्कार ये विनोद गणात्रा जी को दिया गया है। एक बाल फिल्म मेकर है या चाइल्ड चाइल्ड फिल्म मेकर है। V Shantaram life time achievement पुरस्कार सुब्बैया नल्लामुथु जी को दिया गया है। मुंबई इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के दौरान इनको ये दिया गया और ये वाइल्ड लाइफ फिल्म मेकर है, यानी जंगली जानवरों से संबंधित पिक्चरें ये ज्यादा बनाते हैं। सेंट्रल बैंकिंग यूके द्वारा risk manager of the year का अवार्ड किसको मिला है? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को मिला है। इसके अलावा देखिए एशियाई बैंकर द्वारा बेस्ट बिजनेस कंडक्ट रेगुलेटर ये अवार्ड जो मिला है ये सेबी को दिया गया है, वो दिया गया है एशियन बैंकर द्वारा और ये अवार्ड मिला है सेंट्रल बैंकिंग यूके लंदन के द्वारा risk manager of the year RBI को। तो ये कुछ अवार्ड अभी चर्चा में रहे थे और यही हमारे आज के करंट अफेयर्स थे। आई होप आपको सेशन अच्छा लगा होगा और यूजफुल लगा होगा। पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। पीडीएफ इसको हमेशा की तरह आपका टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। धन्यवाद।